आज हम गुथे हुए आटे का रिसीपी बना के लाए हैं बहुत हिमास्त और टेस्टी बनता है तो बाजार से अक्सर लोग नोडल खरीद के लाते हैं तो घर में बना हुआ ज्यादा हेल्दी और टेस्टी होता है तो एक बार जरूर से बनाईएगा बचे हुए आटे से हर एक वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके और आप वीडियो से कुछे बना सके सीख सके तो यह देखिए कितना मस्त हम बचे हुए आटे से नोडल बनाए हैं बहुत ही टेस्टी हलो फ्रेंज स्वागा थे मेरे इस चैनल में तो चलिए बनाना सुरू करते हैं तो यह देखिए हमारा बचा हुआ आटा है तो इसे हम एक पलेट में निकाल लिए हैं और इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी घी ताकि बढ़िया सा करंची टेस्ट आए तो यह रूटी का आटा था तो इसमें तो कुछ भी नहीं डालते हैं तो बना रहे हैं रिसीपी तो इसमे हम बढ़िया से मसाल कर सान लेंगे अब इसमें थोड़ी सी क्रंची टेस्ट लाने के लिए हम इसमें डाल दिये हैं एक चम्मज के करीब सफेद तील इससे बहुत अच्छा सोन ही सी हमारे रिसीपी में टेस्ट आता है तो यह जरूर से डालिएगा अब इसे बढ़िया से म सोटे बड़े कर सकते हैं तो हम बिल्कुल जो बड़े साज का पूरिया राता है उस तरह से हम बेल कर तयार कर लेंगे यह देखिए हमारा बन गए एक रोटी हम बेल लिये हैं तो इसी तरह से हम देखिए ज्यादा मोटा नहीं है ज्यादा पतला भी नहीं है इसे इस तरह स तो यह देखीए दोसरा भी हम बना लिए हैं इसी तरह से हमारे चारों रोटियां बनकर तैयार हो गया है तो इधर हम पानी चड़ाए हुए हैं पानी बहुत ही बढ़िया से गरम हुआ है तो अब इसमें हम क्या करेंगे एक-एक करके सारे रोटियों के हम डाल देंगे देखे इसी तरह से हमें सारे रोटी इसमें डालना है एक एक करके यह बिल्कुल भी चिपाकता नहीं बहुती बढ़िया से जब उबने लगता है तो पूरे रोटी ऊपर आ जाता है तो देखिए ये बहुती बढ़ियां से हमारा उबाल आने लगा है करीब करीब हमें 5-6 मिनट तक किसे उबालना है ये बहुती बढ़ियां से हमारा हो जाता है तो यह देखिए एक उलट लेते हैं तो नहीं उलट येगा तो भी चलेगा क्योंकि ये पाने में पुरा डूबा हुआ है तो ये बढ़िया से सिज़ जाता है अब देखिए योवाल आ गया है तो ये हमारा रोटी बढ़िया से पक गया है तो इसे थोड़ी देर के लिए ऐस निकाल लेंगे तो ये सारे एक एक करके हम निकाल के अलग अलग रखेंगे एक तल एक पर एक रखने से ये चिपक जाएगा तो इसे हम अलग-अलग आज है तो अलग-अलग बर्तन पर रख सकते हैं या तो बर्तन अगर बड़ा प्लेट है तो उसे इस तरह से अलग-अलग रखेगा नहीं तो ये गरम है और पानी से निकलने के बाद चिपकने लगता है तो लिजिए ये हमारा रोती भी निकल गया है अब इसे क्या करेंगे ये कडाही को हम हटा कर इस पर हम पैन चरहाएंगे अब रूटियों के हम ठंड़ा होने देंगे, ऐसे ही फैला कर, तब तक हम आगे के तयारी करते हैं, तो देखिए ये फैन हमारा गरम हो गया है, तो इसमें डाल देंगे हम तेल, तेल को बढ़ियां से गरम कर लेंगे, उसके बाद इसमें डालेंगे, आधी चमज के करीब जी इसमें डाल देंगे, इस तरह से रफली यानि बारी कटा हुआ प्याज, एक छोटे साइज के, इसे थोड़ी देर के लिए हम चला के, ऐसे ही सौटे करेंगे, तो ये देखिए, थोड़ी देर हमारा ये सौटे होगे, ज्यादा इसे नहीं पकाना है, अब क्या करेंगे, त इसे हमारा रिसीपी बहुत अच्छा क्रांची टेस्ट आता है, देखिए, तो ये भी डाल के थोड़ी देर के लिए हम भूंज लेंगे, ताकि हल्का सा गोल्डन प्रावन हो जाए, इतना हमें भूंजना है, तो ये देखिए, हमारा ये भूंज गया है, तो अब ये कील कर, और बारिक बारिक से हम काट लिए है, अगर चाहे तो डालेए, ये बिल्कुल आप्सनल है, ये इसका टेस्ट बहुत अच्छा है, बच्चों के आलू बहुत पसंद आता है, तो इसलिए आलू हम डाल दिये हैं, इस कोई ज़रूरी नहीं है, आप चाहे तो डालेए या, इसकिप कर सकते हैं, थोड़ी सी एक बारिक कटा हुआ गाज़र ले लिए हैं, और भी डाल दिये हैं, जैसे कि आप मैगी या नूडल में सबजिया का इस्तेमाल करते हैं, इसी तरह से इसमें भी आम इस्तेमाल करेंगे, दो से तीन बेन शाए, उस से भी काट दाल दि झाल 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 झाल